हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे Vegitable poha. ये बहुत हेल्दी होता है, इसे वेट लॉस में भी खाया जा सकता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने लिया है आधा कटोरी फ्रेश ग्रीन मटर, एक कटा हुआ टमाटर, एक कटा हुआ प्याज और तीन चार हरी मिर्च और बहुत सारे वेजिटेबल। वेजिटेबल्स में मैंने लिया है फूल गोभी, छोटे छोटे ऐसे कट कर लिया है, शिमला मिर्च, गाजर और पत्ता गोभी। सारे वेजिटेबल्स को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। अब सबसे पहले हम poha को भिगो लेंगे। poha ना ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ज़्यादा मोटा होना चाहिए। poha को अच्छी तरह से एक दो बार धो लेंगे और उसे एक छलनी में छान कर रख लेंगे। ऐसा करने से poha हमारा गीला नहीं होगा और एकदम खिला खिला बनेगा। अगर ज़्यादा मोटा poha है तो दो तीन मिनट के लिए पानी में छोड़ सकते हैं। और पोहे में एक छोटा चम्मच नमक मिक्स कर देंगे। इसका फ़ायदा मैं बाद में बताऊंगी, पहले वेजिटेबल्स को फ्राई कर लेते हैं। एक पैन पे एक चम्मच तेल गरम करेंगे। तेल आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें जाएगा सरसों। सरसों को अच्छी तरह से चटकने देंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे प्याज और हरी मिर्च। प्याज को एक मिनट फ्राई करेंगे। उसके बाद इसमें डालेंगे मटर। मटर को भी दो मिनट फ्राई कर लेंगे। फ्रेश मटर को थोड़ा सा टाइम लगता है पकने के लिए, इसीलिए सबसे पहले मटर को डालेंगे। अब इसमें बाकी सारे सब्जी एक साथ डाल देंगे। अगर आप और कोई भी सब्जी डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। अब इसमें जाएगा हल्दी और स्वाद अनुसार नमक। सब्जी को दो मिनट तक पका लेंगे। उसके बाद इसमें कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। टमाटर डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसे ढककर तीन से चार मिनट तक पका लेंगे। आंच को धीमी कर देंगे। फ्रेंड्स, मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आ रही है तो मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्जी पक चुकी है तो अब इसमें डाल देंगे poha जो हमने भिगो कर रखा था। पोहे को वेजिटेबल्स के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। पोहे में हमने नमक पहले से ही मिला रखा था तो और नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। पोहे में पहले से नमक डालने से पोहे में इक्वली नमक लगता है। अगर बाद में नमक डालेंगे तो कहीं पर ज़्यादा और कहीं पर कम लगने का डर रहता है। अब इसमें जाएगा आधा नींबू का रस। नींबू का रस डालने से पहले गैस को आप बंद कर दें। नींबू का रस डालने के बाद हमें और poha को बिल्कुल भी नहीं पकाना है। नींबू के रस के साथ पोहे को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और हमारा poha बिल्कुल रेडी हो गया है। अब इसे हम सर्व कर सकते हैं। तो फिर चलिए पोहे को गर्मा-गर्म सर्व कर लेते हैं। Vegitable poha एक बहुत हेल्दी नाश्ता है। सुबह अगर ब्रेकफास्ट में इसे खा लोगे तो बहुत देर तक भूख नहीं लगेगी। इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए थोड़ा सा सेब डाल देंगे, तीन चार ऑनियन स्लाइसेस और कुछ धनिया के पत्ते और हाफ नींबू के साथ इसे सर्व करेंगे। अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। मेरे साथ यहाँ तक जुड़े रहने के लिए thank you.